हलो दोस्तों आप सभी का मेरी यूटूब चैनल में श्वागत है आज हम पढ़ेंगे अध्भादो अमले छारक एवं लवड इसेट बेस एंड सार्ट का लेक्चर टेन जिसमें आज का हमारा टॉपिक है लवड जिसको क्या बोलते हैं इंग्लिस में सार्ट भी कहता है तो इस टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले चली सबसे पहले हम लोग कल का जो केस्टन है उसके आंसर के बारे में समझ लेता है फिर इस टॉपिक में हम लोग आगे बढ़ेंगे तो हमारा कल का question है प्रश्ण तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकता है 1, 2, 3, 4 रथा चार question है तो चलिए हम इसका answer क्या step आ step कर जाएं तो पहला है क्या छारी विलेन में H प्लस आनुपसित होते हैं अगर हां तो यह विलेन छारी क्यों होता है तो यहाँ पर question पहला है तो question पुछा है क्या छारी विलेन में H प्लस आन उपसित होते हैं अगर हां तो यह विलेन छारी क्यों होता है तो इसका उत्तर क्या होगा तो छारी विलेन में H प्लस आन उपसित होते हैं किन्दो छारी विलेन में जो OH- की आयन है था जो OH- प्रस रान होता है इसकी संफ्के के H1 अहीं के Tula में अधीक होता है जिसकी वज़ह से विलेयन 6 होता है ओके तो आएयोप आप एसन का अंसर समझा होगा चाहर विलेयन में H2 उसकी संफ्क्य में विलेन A एवं B है विलेन A का PH पाफ 2 happiness आाथ है किस में hydrogen के सांधरता अ इसमें हम लोगों को क्या बताना है hydrogen आयन के सांधरता किसका अधीक है स्थांथ हमको बताना है इन में से कौनसा विलन अमली है एवं कौनसा चारिया ओके तो इस question का आश्र बताने से पहले चलिए सबसे पहले हम लोग पीच स्किल के बारे में समझते हैं कि तो यहां पर हम लोग स्कल्नाते हैं घथा लिडिवातर रहे addicted से लोके तो कि तो में से लिह लेकर कैई 14 तक कि क्या होतरा यहां यहां था यहां पर माई डीनोट करांओं तो खीर यह सुन्य हो गाइव जीरो वोरन टू थित्री फो फाइव सीक्स सेवेट एट नाइन 11 11 13 even 40 अतराथ इस प्रकारश आप लोग देख सकते हैं कि जो पीछ इस कर में क्या होता है सुनिय से लेकर क्या 40 तक संख्या होता घृरो से लेकर 14 तक तो जिनमें से क्या होता है जो 7 होता है अतराथ यह वाला जो 7 होते क्वेसन में पूछा गया है कि विलेन E का पीजमान अफ है एक विलेन कि अधिक और से जब लगोगे थीक विलेन तो हम लोग जानते हैं कि अमली में क्या होता है, हुआक करा हूं और यहां पर होता है, कि हम लोग कर सकता है, किस विलेन में स्थार्ण के सांदru हैं तो ब्लियन ए में गया दरुकिल्ए का है, अधिक है और इनमें से कौन से विल्यन अमली है तो विल्यन ए अमली है तथा विल्यन भी छारिया ओके तो आए होब आप लोगों को इस प्रेशन का अंसर समझा होगा थर्ड जूली ने जब पांच विल्यन A B C D Y E के सारवत्रिक सुचक से जाच की तब पिछ मानुकरम सा नौ साथ एक तीरा एवं छाप राप्त हुए इस आधार पर बताएं कि कौँम शरियन, दुरुबल अमलिया है, बाध दुरूबल शारिए है, सब्रभल अमलिया है, दा प्रभल शारिया एवं ईधास्यना है ऐउके तो चेली सबसे kicker को समग फिदा tej को पांच होलें जैसे कि A, B, C, D, A एवं की क्या है सारवेट्रिक सुचक के तोरह क्या क्या इसका प्यच मान गया तो उनको 9, 7, 13 एवं 6 प्राप्त है तो इसके अधार पर हमको बताना है कि कौन दुर्बल अमली है कौन दुर्बल अमली है कौन प्रबल अमली है कौन प्रबल अमली है कौन प्रबल अमली है कौन प्रबल अमली ह यह मं सलाइक सार्य को पलिल दल्सित करता है इस को सलाइक आप आपकाय आपके आजिका कि जैसे जीसे हम 7 सी शेमनिते ओंग नहीं मृता है उप भैशर सांवन की संदर्त है बठताइ ठीक इसे प्रकार क्या बोड़ता जाता है यहां पर क्या होगा जो अमलें क्या होगा प्रबल होगा यहांपर क्या होगा इहां पर दर fr चाहरी क्या हो गया शार्य- यहां पर यहां पर किया हो गया होगा यहांपर और यहां पर क्या होगा दरुबल आमली 트म जीराइटार इसमें आगे बढ़ता जाता है इस वज़से में दूर्बल अम्ली क्या होगा तो अच्छा होगा इस वाला दूर्बल अम्ली प्राइटां था लोगों को समझा होगा और प्राशन 3 में देए गया आँख़लों की अधार पर पाँच्छों विलिएने कि आयन संदरता को बड़ते करम में लिखें तो जो फिर्ड है इसमें का जू आयन है इसको क्या करते हैं हम लोग हाय्टूजन आयन के संदरता के बड़ते करम में हम लोग लिखते हैं है तो हमको कि इसमें क्या कर रहा भड़ते क्रम में लिखना है इस प्रकाल से इसका जो हायरूजन का बढ़ते क्रम होगा 13 97 इसके कमज्ड नाइन से वन इसके आम respondsत 17ấy स्राइख्य इसके । इक यूग क्यों कि च्छार में क्या होता है जो इस प्लस आन की मात्र ला को बढ़ते हैं तो आए हूप आपड़ोगों को सभी क्विस्टन का अंसर अच्छे से समझाया होगा तो बिना देर के चलिए बटता हमारे आज की टॉपिक में हमारा आज की टॉपिक है लवन जिसको इंगलिज में 60 भी कहता है तो जिसको आमक के नाम से भी जानता है तो चलिए इस टॉपिक में आगे बढ़ता है तो चलिए सबसे पहले हम लवट की बारे में समझते हैं कि लवट होता क्या है जब अमलन इवम च्र आपस में विक्रिया करके लमट इवम जल का निल्माड करता है चैसे एग्जांपल के तारह। आपस में विक्रा करके लवड इवम जल का निर्माड करता है तो आए खुब आपनों को समझा होगा तो चलिए आगे बढ़ता है हम जानते हैं कि जली माड़ा में अमलाओ च् KAR कमस एच प्रस आयन और ओच मैनस आयन उद्पन करता है तो चलिए समते हैं कि वह जली विलेमें वह इवम च्छार किस्प्रकास थे इच प्लस एभाँ मैनस आयन उद्पन करता है तो चलिए इसको हम लोग समातते हैं इसलिक हाट डो ग्लोरिक अमल लेटे हैं अधाद में क्या करता है। वह चलिक हो हैंट फरक्रांस क्षर जो फो घ्रैकल दो धोलन करता है एन पलस सीसी कुरों भीék यह आचतो हैंगो करते हैं्、 Hосс साल्ट का निर्माड करता है tut होगया यह दूनों क्या करता है । वाटब के मन्युक्ति लगाओ Fahrt जैष मार करता है लमण आसे आनी क्योगिक है जिन्स में एक भाग धनावसित और दुसरा भाग रिनावसित होता है तो लमण क्या होता है एक आनी क्योंक होता है था उसमें क्या होता है आन होता है जिसके में जो एक भाग क्या होता है वो धनावेशित होता है यूँ दूसरा भाग रिणावेशित होता है जैसे कि यहां पर दे सकता है कि जो एनी सेल में क्या होता है धनावेशित भाग होता है तिसमें धनात्मक आविसुकी संख रेणात्मक आविसुकी संख रेणात्मक आविसुकी संख के बराबर होती है और लवड विदूत उदास्षिन होता है लवड बनाने के कई तरीके जिनमें से मुख्या है अमलवचारा का उदासनी करण अभिग्रिया तो लवड बनाने के क्या बहुत सारे तरीके से इनमें से मुख्या तरीके कौन सा अमलवचारा का उदासनी करण अभिग्रिया अभी उदासनी करण अभिक्रिया क्या होता है तो इसमें आप लोग याद रखीगा कि मैंने बता है तो इसमें आप लोग याद रखीगा करके लवन इवम जल का निर्माण करते हैं इस अभिक्रिया को ही उदासनी करना भिक्रिया कर जाए तो आए फोप आप लोगों को समझा होगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं जैसे कि यहां पर हम लोग उदारा देख सकते हैं कि जैसे कि यहां पर प्रदेशित अच्छी नाटिक अंबला तो जो कि पोटेस्यम हाटक्साइड अचार के साथ अब इक्रिया करके क्या है पोटेस्यम नाट्रेट लवन का निर्मार करता है तो इसमें आप लोगों को मैंने बताया था कि यहां पर जैसे कि एक्यू लिखा गया है तो एक्यू से अताथ परी क्या होता है एक्वस होता है तो एक्वस अताथ जैली विले लेता है साथ ही पोटेस्यम नाट्रेट का जैली विले लेता है दोनों मिलकर क्या बनाता है पोटेस्यम नाट्रेट का जैली वि करता है इसी प्रिकास जो यह सीटी कमला होता है प्लोग को इस तमी करन को स्थमाजार होगा उपरोग्त दहारणों में हम देखते हैं कि लमण का धनात्मक भाग छारक से आता है जिसको छारी मुलक कहता है दहारण पोटेशन नाटेट के एनो त्री में के प्लस छारी मुलक जता है एनो त्री मैनस अमली मुलक है तो जिसकी पोटेशन नाटेट में क्या होता है जो की इनो त्री था जो पोटेशन नाटेट का जो की प्लस अताथ किये है वर तो पोटेशन हुआ चारी मुलक जता एनो त्री मैनस अमली मुलक है तो चलिस समझते हैं कि अमली मुलक एवं छारी मुलक क्या होता है यहां पर हम लोग देख सेटें कि जो धनादमक होता है अथा जो की प्लेसर प्लेसर की द्वारा आता है जिसके वज़से इसको छारी मुलक कहते हैं एवं जो इसका जो क्या होता है रिडात्मक भाग होता है था जो रिडात्मक भाग इनुथ्री मैनस होता है वह किसके द्वारा आता है वह अमले की द्वारा आता है जिसकी वज़ेसे क्या होता है अमले मुलक कहते हैं तो आए खोप आप लोगों को रिडात्माग भागताद एन उत्री मैंनस एकस के द्वरा आता है वह अमलस याता है जिसके वज़़े से इसको अमली मुला कहते हैं उकिए तो आई होप आप लोगों को समझा होगा इसके साथ याप लोग याद रहेगा साथ आप लोगों के माईन में आ रहा होगा कि किस प्रकार यहां पर की प्लस लिखा गया है कि किसी भी आलिमेंट को समझस करद नहीन कि यहां sono true जाते ही? जिसी कि हम थो कि अइनिसियल के बारे में जाना है अईनिसियल से अद्धनबट क्या होता है is प्र250いきます तो जो जेली विरम में क्या होता है, वा धनाय नताल एने प्लस यों सी एल मानस में क्या होता है, वा विभगत होता है, तो इसका कारण क्यों है यहाँ पर धनावेस, यहाँ पर रिणावेस क्यों लिखा गया है, तो चलिए इसको समझते हैं, तो यहाँ पर धनावेस से ताद जैसे कि यहां पर हम लोग क्या लिए उधारण के लिए इसको क्या होता है कि यहां पर पॉजिटी सान इवं यहां पर नेगेटी सान क्यों निखा गया है ज्युक्त हम जानते हैं जो पर्माडवक्रमा कितना होता है साथ ही इसको हम लिएक्टानिक स्देड़रा समझते हैं यह क्या होगा इसका फर्स्ट कोस्क हो गया ओके यह सबसे पहले सूडियम के लिए बनाते हैं इसका सेकंड कोस्का जिसमें कितने लिक्टान होता है तो तो यहां दो हो गया दो और एक दो तीन चार पांच कितना होगा तो बचा कितना एक लिक्टान क्या होता है या सब्सक क्लोड बनाते हैं। तीन चार पांत छै साथ आठ की किसी प्रकाश से जो थर्ड वाले कोस होता है इसमें इसमें कितना शेगा तो दो आड हो गया कितना साथ तो लास्ट में कितना था साथ लेटान वन टो थ्रीbak प्रफाइज इस प्रकाहाँ से क्या है क्लॉरिन का लेक्टानिक विनास जैसे की यहां पर हम लोग इसके त्वारा समर सकते हैं यहां पर सोडियम के जो बाहर को इसमें किवल 1 एक लेक्टानिक प्रजा की आवज़ जग है अथ्माग, इसेतरे हैं, जो ख्लूरिन क्या करते हैं वह एकलिक्ताान को ग्रहन करते हैं विसके स्यषत अपने स्यषिपले करते हैं जिसके वज़이죠 donc Śरान को द्लाट ओकरकर के अभन इसका अश्ठव prosecutor हो जाते है जिसके वज़ जाते हैं सोडिया में धनावेस आजएता है कि इसका घ्रम करता है औप अलिक्टान का त्यार करता है किसी भी अल्समें धनावेस के लिखे गया ठेक किसी प्रिकास से हमें लोग है प्रॉटेस Index जो लेख सेखता हैं जहां पर क्या होता है जो कहाँ चूब करता है जिसकी वजय क्रहण करता है जिसकी वजय से यहां पर माइना सब्सक्राइब होप आप लेकों समझा होगा तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं कि वेडियो में धन्यवाँ झाल